दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए तो नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हो हमारा चैनल जिसमें हम आपके लिए नए-ने बिजनस आइडियाज लेके आते हैं तो आज का बिजनस आइडिया एक ऐसा बिजनस है जिसे आप अपने घर से भी शुरू करके असानी से काफी पैसा कमा सकते हूँ ये बिजनस एक बहर चलने वाला ये बिजनस जिसके बारे में हम आपको आज बताने वाले हैं तो वीडियो एंड तक जरूर देखें और कोई भी पॉइंट बीच में से स्किप ना करें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदमन होने वाली है दोस्तो आज हम बात करेंगे स्वीड बॉक्स मेकिंग बिजनस के बारे में दोस्तो स्वीड बॉक्स वो चीज़ होती है कि कोई भी आप अगर मिठाई खरीकते हो तो उसकी जो पैकिंग होती है जितनी टेस्टी मिठाई होती है उतरी है अगर अच्छी पैकिंग भी हो तो मिठाई खाने का मज़ए कुछ और होता है जन्रली हम लोग फेस्टिवल्स में या अगर हम कोई शादी या कहीं जाते हैं जहां पर हमें ऐसे पैकिंग के बॉक्स मिलते हैं और उसके अंदर जो मिठाई होती है तो बॉक्स जितना अच्छा हो मिठाई खाने में उतना ही ज्यादा मजा आता है और वो बहुत देखने मे में अच्छा भी लगता है तो दोस्तो हम इसी कि स्वीं बोक्स मेकें किंग बिजन से के बारे में आज बात करेंगे हम देखेंगे कि इसमें कौ न सर्माशीन क्या भाश्राँ क्लिठा होती है कौन से रोव माट्रियर्स लगते हैं इसके बाबा इस बिबिजम कितना स्टेक होने वाला है है और अगर दोस्तों आपने मैंने मेरे चैनल को अबसे नहीं किया है well दोस्तों बढ़े रहे जण omg बात करें इस इस में ए regen की तो आप इसes wonders से कर सकते हैं आपको घर में 250 하는데 करना चाहते हो तो आप वहां से भी स्टार्ट कर सकते होगा. अब दोस्तों, अगर बात करें, इस विडिनस में मशीन की, तो आपको इसमें कोई आप कहीं का ओडर लेते हो तो वो दुकान का अगर आपको वहाँ पे नाम प्रिंट करना है तो आपको एक प्रिंटर की भी ज़रूरत पड़ सकती है 30 यार से ये प्रिंटर की जो प्राइजिंग है वो स्टार्ट हो जाती है अब दोस्तों अगर बात करें इसके रौ माटियरल की तो आपको प्रिंटेड हाड पेपर लगेगा प्रिंटेड हाड पेपर आपको 25 से 30 रुपे किलो से आपको मिल सकता है इसमें एक किलो में अगर आप एक नॉर्मल बॉक्स के जो प्रिंटेड है वो बना रहे हो तो आपको कुछ 700 से 800 बॉक्स आपके बनके त्यार हो जाते है अगर आप एक हाई कॉलेटी बॉक्स बना रहे हो तो उसमें पेपर थोड़ा जादा लगता है तो आपको जो box है वो आपकी जो 300 से 400 pieces में बनके आप त्यार कर सकते हो तो दोस्तों इस प्रकार इस business में आप काफी अच्छा profit margin भी बना सकते हो अब दोस्तों अगर बात करें इसके costing और इसके profit की तो दोस्तों अगर आप इस business start करना चाते हो तो आपको एक starting level पर ही पांच लाग रुपे से 107 लाग रुपे तका एक amount लगेगा उसके बाद आपको एक running amount भी लगेगा क्योंकि 3-6 मेना आपको business इसमें run करना होगा ताकि आप अपने अच्छे से customer बना सके अब दोस्तों अगर बात करें इसके profit की तो आपको इसमें जो profit margin हो बहुत अच्छा है आपको 70% से तो 50% दखता इसमें profit margin भी मिल सकता है आए दोस्तों आप देखते हैं कि इसका marketing किस प्रकार किया जाए दोस्तों जैसे कि ये business जो है ये B2B वाला business है क्योंकि इसमें आपको डारेक कस्टमर तर नहीं पहुंचना है तो इसके लिए आपको कुछ salesman रखने होंगे जिनके target customer जो है वो sweet shop हो सकते है बेकरी शॉप्स हो सकते है जो सुपर बदार है वो हो सकते हैं क्योंकि उनको भी packing के लिए कभी तो भी boxes की जवरत पढ़ती है इसके अलावा event management जो companies होती है उनसे contact कर सकते हैं क्योंकि event management आजकल क्या होता है कि 300-400 जो भी बहरती आते हैं उनके इसाब से जो विदाई होती है या कुछ और function होती है तो उसमें गिफ्ट देने के इसाब से भी इस ताइप के boxes की पैकिंग लगती है तो दोस्तों यह लोग आपके targeting customers बन सकते हैं और festival में यह बिजनस आपका सबसे अच्छे लेवल पर आप स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि festival में इस तरीके के boxes की जाला जरुवत होती है तो दोस्तों यह थी एक all over information इस बिजनस के बारे में हम इसी तरह की information हमेशा लाते देते हैं तो अगर आपने हमारे चैनल को कर दीजिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो जरूर जरूर लाइक कर दीजिए दोस्तों तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगले वीडियो में हम फिर किसी innovative idea के साथ में लेंगे तब तक के लिए दोस्तों बंदे मात रहते हैं कर दोस्तों आज है